हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं JAMIA MILLIA ISLAMIA के जो है कोर्स बीए ऑनर्स हिस्ट्री के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आप JAMIA MILLIA ISLAMIA में बीए ऑनर्स हिस्ट्री में एडमिशन लेना चाहते हैं तो क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है सज्जे, सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ। इसके लिए सिर्फ और सिर्फ आपको डोमेन पेपर देना था, वो भी सिर्फ और सिर्फ हिस्ट्री सब्जेक्ट्स का, यानी ना तो इसके लिए कोई लैंग्वेज टेस्ट की रिक्वायरमेंट है और ना ही जनरल टेस्ट की रिक्वायरमेंट है। तो पहला डाउट आपका क्लियर हो गया होगा कि हिस्ट्री अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं बीए ऑनर्स में तो क्या क्राइटेरिया रहने वाला है, ठीक है। दूसरी चीज़, आपने सी यू एट का फॉर्म फिल किया होगा और आपने सी यू एट का एंट्रेंस एग्ज़ाम दे दिया होगा। दूसरी चीज़, आपने JAMIA MILLIA ISLAMIA का भी फॉर्म फिल किया होना चाहिए सेपरेटली। अगर आपने जामिया का फॉर्म फिल करा होगा तब आप जो है मेरिट के लिए कंसीडर किए जाएंगे। तीसरी चीज़, अगर आपने जामिया का फॉर्म फिल कर लिया है, फिर एनटीए जैसे ही स्कोर कार्ड रिलीज़ करेगा आपको अपने जो है मार्क्स जो है साइट पर अपडेट करने पड़ेंगे। उसके लिए एडिट का ऑप्शन आएगा, तब आप उसमें जो है एडिट कर पाएंगे। चौथी चीज़ सबसे ज़रूरी कि Cut Off क्या रहेगी। अगर आप देखेंगे सी यू एट का पेपर, मोस्टली अगर आप बच्चों से पूछेंगे तो सी यू एट का पेपर ज़्यादातर बिल्कुल ईजी आया है, N C E R T based question थे, यानी टफ क्वेश्चंस तो नहीं थे। तो अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो अगर मैं बात करूं बेस्ट सेफ स्कोर क्या रह सकता है, 40 क्वेश्चंस आपको पता है करने थे सिर्फ एक हिस्ट्री सब्जेक्ट से, तो आपके अगर 38 से 40 ये Cut Off रह सकती है, यानी आपके मार्क्स जो है लगभग आपके अगर 2 या 3 क्वेश्चंस ही गलत हैं तो आपका उम्मीद है आसानी से एडमिशन हो जाएगा। लास्ट आप कितने पे उम्मीद लगा सकते हैं, क्योंकि देखिए जनरल कैटेगरी की जो होती है Cut Off हाई रहती है। तो जनरल कैटेगरी के लिए अगर मैं बात करूँ लास्ट सेफ स्कोर जो है 35 प्लस तक रह सकता है, लेकिन अगर आपके 38 40 आसपास है तो ईजिली आपका एडमिशन जो है होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। बाकी 35 पे भी आप उम्मीद लगा सकते हैं। बाकी जिन बच्चों ने फॉर्म फिल करा है उन बच्चों के कितने मार्क्स हैं ये डिपेंड करता है Cut Off पे, ठीक है। तो ये तो बात हो गई जनरल कैटेगरी की। अगर अब हम बात करें मुस्लिम कैटेगरी से बात करें तो मुस्लिम कैटेगरी के लिए भी अगर आपका 35 प्लस स्कोर हो रहा है तो आप सेफ जोन में हैं। वही अगर हम बात करें मुस्लिम ओबीसी मुस्लिम वुमेन के लिए, अगर आपका स्कोर 33 प्लस हो रहा है, 40 क्वेश्चंस में से 33 क्वेश्चंस प्लस आपके सही हो रहे हैं तो आपका सेफ स्कोर है। अगर आपके 36 38 के अराउंड से तो आपका पहली काउंसलिंग में ही आ जाएगा नाम, ठीक है। और वही अगर आप अदर आपकी रिजर्वेशन कटेगी तो डिपेंड करता है कि जो कैंडिडेट्स फॉर्म फिल करा है उन बच्चों के कितने मार्क्स थे। तो आपको एक आइडिया लग गया होगा और अच्छा खासा कंपटीशन है बीए ऑनर्स हिस्ट्री में, ठीक है। Thank you.